तो हेलो यार, तो आज मैं और D_ZONE X explain करने वाले हैं nanomachine का एपिसोड नंबर 5। अगर आपने इससे पहले का एपिसोड नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाके देखिए। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एपिसोड 5 की स्टार्टिंग में प्रिंस चियोन चिल्लाते हुए उठता है और nano प्रिंस चियोन से कहती है मसल ट्रांसफर पूरा हुआ, एनेस्थीसिया को भी ऑफ कर दिया गया है। प्रिंस चियोन तभी बहुत घबरा रहा होता है और वो कहता है कि मैं ऐसा अब कभी भी नहीं करूंगा। प्रिंस चियोन कहता है कि मैं इस हालत में यहाँ पड़ा हुआ हूँ, कहीं जैंग ने मुझे देख तो नहीं लिया होगा। तभी प्रिंस चियोन उठता है और वो नीचे पड़ी हुई स्वॉर्ड को उठा के nano से कहता है कि क्या मैं अभी डैगर टेक्निक का यूज कर सकता हूँ, क्या मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? तो nanomachine कहती है मैंने आपकी मसल्स को इतना इंप्रूव कर दिया है कि एक 20 साल का डैगर टेक्निक सीखता हुआ आदमी आपके जैसा ही होगा। तभी Prince Cheon dagger technique use करने के लिए तैयार हो जाता है और वो हवा में इस तरह तलवार को घुमा रहा होता है कि उसे अलग ही तरह का मजा आता है। प्रिंस चियोन कहता है कि यार मेरे को इतना मजा आ रहा है कि मैं तो सब्जी काटने की दुकान भी खोल सकता हूँ। प्रिंस चियोन फर्स्ट फॉर्मेशन करने के बाद में सेकंड फॉर्मेशन करने ही वाला होता है, जिसका फर्स्ट स्टेप करते ही तो भैया जमीन फट जाती है। और तभी प्रिंस चियोन कहता है कि मैंने तो अभी तक अपनी फुल पावर यूज भी नहीं की और इतना गड्ढा हो चुका है, अगर जैंग ने ये देख लिया तो वो पूछेगा कि ये करा किसने। तभी हमें पता चलता है कि बाहर से कोई डोर को नॉक कर रहा होता है अंदर आने के लिए और यही प्रिंस चियोन देख के थोड़ा घबरा जाता है। प्रिंस चियोन कहता है ये फ्लोर पे जो क्रैक आया ये तो मेरे पैरों से भी नहीं छुप रहा। और तभी जैंग कमरे में आ जाता है। तभी प्रिंस चियोन पीछे रखी बेंच को आगे खिसका कर वो गड्ढा छुपा देता है। तभी प्रिंस चियोन जैंग के हाथ में खाने की प्लेट देख के कहता है कि मुझे बहुत भूख लग रही है, तुम फटाफट खाना ले आओ, मैं खाना खा लेता हूँ। तभी प्रिंस चियोन खाना देख के बहुत ही ज्यादा खुश होता है क्योंकि उसका फेवरेट खाना होता है। वो जैंग को कहता है कि तुम्हें मेरी पसंद के बारे में बहुत ही अच्छी तरह पता है जैंग, वैसे भी मैं अब डीमन अकेडमी में जा रहा हूँ तो यहाँ पर मैं अब लास्ट बार ही खाना खा रहा हूँ। nano पता नहीं कुछ बकवास बात करने लगती है कि आपके पेट में एकदम से एक्सप्रेशन चेंज करने की वजह से एसिड ज्यादा रिलीज हो रहा है तो आपको कुछ दिक्कत हो रही है। तो प्रिंस कहता है कि यार तुम म्यूट हो जाओ, तुम मुझे परेशान मत करो। ये बोल के प्रिंस चियोन जल्दी जल्दी खाना खाने लगता है और कहता है कि मैं पूरा खाना खा जाऊंगा। तभी जियांग कहता है कि प्लीज आप आराम से खाना खाइए वरना गले में कुछ अटक जाएगा। तभी जियांग प्रिंस से कहता है कि आपने मेरी डैगर टेक्निक कब सीखी? तो प्रिंस कहता है कि ये तुम कैसी बात कर रहे हो जियांग।
उनकी ये बात सुनने के बाद यहाँ पे जो गार्ड जैन होता है वो यहाँ पे उस टेबल को यहाँ पे साइड करने लग जाता है और यहाँ पे उस टेबल को जैसे ही साइड में करता है यहाँ पे उसको निशान दिख जाता है जो कि हमारे चेयोन के फुट का निशान होता है। और ये देखना चेयोन यहाँ पे सोचता है कि इस मुहिम में यहाँ पे किसी और की मार्शल आर्ट टेक्निक को प्रैक्टिस करना एक क्राइम होता है, जबकि यहाँ पे गार्ड चैन ये देखने के बाद कहता है ये तो मेरा ही टेक्निक का सेकंड स्टेप है। और वहाँ पे चेयोन से कहा था तुमने इसको काफ़ी अच्छे से मास्टर कर लिया, मुझे लगा नहीं था कि तुम इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर पाओगे। और फिर बाद में गार्ड चैन यहाँ पे हमारे चेयोन को एक पेपर देते हुए कहता है ये यहाँ पे तुम्हारे लिए की है, ये यहाँ पे तुम्हारे डैगर टेक्निक में अपनी की को सर्कुलेट करने में मदद करेगा। और ये देखने के बाद उससे कहा था मैं तुम्हें ब्रीथिंग टेक्निक भी देता लेकिन तुम अकेडमी में जा रहे हो जहाँ पे तुम और भी ज़्यादा अच्छे से कर सकते हो। और ये सुनने के बाद यहाँ पे जो चेयोन होता है काफ़ी ज़्यादा रोने लग जाता है। और जबकि यहाँ पे उसको रोते हुए देख यहाँ पे गार्ड चैन सोचता है जब से यहाँ पे हमारे मास्टर की मॉम की डेथ हुई है तब से यहाँ पे मास्टर उसी दिन बहुत ज़्यादा रोए थे, लेकिन वो आज यहाँ पे फिर से रो रहे हैं। भले ही कितने भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गए उस दिन के बाद से, लेकिन ये है तो एक बच्चा ही, इसको भी अपने माँ बाप का प्यार चाहिए। लेकिन आखिर में मैं इसकी ज़्यादा कोई मदद नहीं कर पाऊँगा। और वो जाते हुए यहाँ पे चेन से कहता है तुम उस अकेडमी में जा रहे हो और मैं तुम्हारी साइड में नहीं रह सकता क्योंकि वो एक डिमोनिक अकेडमी है। और इस सुनने के बाद यहाँ पे चेन होता है उसको thank you कहता है और गार्ड चैन यहाँ से चला जाता है। जबकि यहाँ पे जो चेन होता है वो अपने आप को आंसू पोंछते हुए कहता है अब मुझे यहाँ पे और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनना होगा क्योंकि यहाँ पे गार्ड चैन भी मेरा फेवरेट पर्सन बन चुका है और अब मुझे यहाँ पे अपनी मेहनत करनी होगी ताकि मैं और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पर्सन यहाँ पे बन सकूँ। और तभी हमें यहाँ पे डिमोनिक अकेडमी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे बैठे हुए होते हैं, मतलब खड़े होते हैं और वो सभी आपस में बात कर रहे होते हैं, जिसमें से कुछ बच्चे कह रहे होते हैं मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खतरनाक एंट्री होने वाली है। और यहाँ पे हमें एक बंदे की एंट्री दिखाई जाती है जो कि यहाँ पे कह रहा होता है आज के बच्चे काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। और वो आते हुए यहाँ पे कहता है क्या तुम लोग यहाँ पे बिल्कुल भी एक्साइटेड नहीं हो इस डिमोनिक अकेडमी में एडमिशन लेने के लिए। और ये बंदा यहाँ पे जो इस सेक्टर का है पैटी है जो उसका राइट हैंड है और जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और लाल वाला बंदा सामने की तरफ देखते हुए यहाँ पे कहा था मुझे लगता है ये लोग यहाँ पे यंग मास्टर होंगे 6 सेक्टर के। और यहाँ पे हमें कुछ बंदों को दिखाया था जो कि यंग मास्टर है 6 सेक्टर के, जिसमें से पहला वाला होता है शैडो क्लैन का, दूसरा वाला होता है स्वॉर्ड क्लैन का, और यहाँ पे जो तीसरा बंदा होता है वो यहाँ पे सेलेट सेक्टर का होता है, और यहाँ पे तीसरा वाला होता है अपने पॉइजन क्लैन का, और यहाँ पे जो चौथा वाला हमें बंदा दिखाया जाता है वो यहाँ पे साइबर क्लैन का होता है। और यहाँ पे हमें छठी जो लड़की दिखाई जाती है वो यहाँ पे म्यूजिशियन क्लैन की होती है। सभी यंग मास्टर की तरफ देखें तो यहाँ पे जो लाल वाला बंदा होता है वो यहाँ पे काफी शौक होते हुए कहता है वो यहाँ पे सातवां बंदा कहाँ पे चला गया, वो चोन अभी तक आया नहीं, वो भला अभी तक अकेडमी में आया क्यों नहीं है। इसी सीन के साथ ये एपिसोड यहाँ एंड हो जाता है। नेक्स्ट एपिसोड में हमें पता चलेगा कि चोन यहाँ पे कैसे एंट्री लेने वाला है और वो इस टूर्नामेंट को जीतेगा या नहीं जीतेगा। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो लाइक करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।